सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेकलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए पैसे की पूरी वैल्यू तो आप देखो आगे इस वीडियो को अमीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी चले शुरू करते हैं अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूँ कि यहाँ पर जितने भी फोन्स का मैंने नाम लिया है उन सभी की जो डीटेल्स आपको मिल जाएगे निजे डिस्रिप्शन में हो और ऐसे में ये जो लिस्ट है ये भाईया मेरी मरजी की लिस्ट है मुझे जो अपनी समझ से लगता है कि फोन भाईया लिस्ट में होना चीए वो मैंने इसमें शामिल किया है हो सकता है कि आपको और जो मेरे उपनियों वो मैच ना करता हो लेकिन ऐसे मैं आपको बता दूए इक बात कि ये जो लिस्ट में फोन दिये हुए है अगर मुझे कोई फोन खरीदना हो कल को मार्केट में 10, 12, 15, 20, 25, 30, 1000 का तो मैं इसी लिस्ट में जो फोन आपको रेक्मेंट कर रहा हूँ वही वही फोन पिक करूँगा क्योंकि ये मेरी अपनी समझ है अपनी मेरी है लिस्ट उम्मीद है कि ये आपको आगी पसंद तो भया है बैट जो तसल्ली से नोट गिनलो, क्रेट कार्ड की लिमिट चेक कर लो क्योंकि अगर आपको फोन पसंद आ गया है तो यहाँ पे जो भी मौका है वो काफी अच्छा है हाला कि सेल विल चलती देंगे आगे जाके लेकिन अभी जो है ये फोन मेरी तरफ से है बेस्ट रेक्मेंडेशन आप सभी के लिए तो यहाँ पर जो भीया पहला आप्शन है वो तो निकल के आता है सस्ता सुन्दर टिकाओ, पंदरा सु रुपे का जियो फोन अगर आपके पास में पंदरा सु रुपे हैं, अगर आपको किसी को फोन गिफ्ट करना है सस्ता सुन्दर टिकाओ, तो ऐसे में फोन ले लो पंदरा सु रुपे के हिसाब से भईया जो वैल्यू मिलती हो, बहुत ही कमाल मिलती है और यहां पर तरह तरह के options हैं, free calling वगरे वगरे पैसा waste नहीं होगा, ले लो जियो 4 आजाएगा आपको पूरा मज़ा और यहां पर उसके उपर जो चिंटू मिंटू वाले फोन आते हैं ना धाई 30,000, 4000, 45,000 वाले वो मतलब उनकी तरफ देखो भी मत वो फोन ऐसे है कि आपने एक बार अगर ले लिया तो मतलब मज़ा नहीं आएगा, आपका पैसा समझ लो कि आपने कर दिया block तो उन फोन को छोड़ के सीधे जंप लगाओ आगे 5000 रुपे की तरफ जहां पर आपको मिलता है Redmi का 5A, कमाल फोन है, एकदम balanced फोन है, यहाँ पे एकदम recently launch किया गया है यह आप ले लो, आपको बहुत सारे इसमें कमाल option मिल जाएंगे price के हिसाब से इसके अलावा आगर आपको चाहिए एक और option, तो यहाँ पे भीया निकल के आता है Tenor D यह जो phone है, इसकी price भी same है, 4, triple line और यहाँ पे आपको जो दोने phones है यह काफी कमाल hardware देते हैं, हाला कि मैं जो है, वो Tenor D brand की तरब इतना अधा भी inclined नहीं हूँ क्योंकि बहुती नई company निकल के आई है, लेकिन ऐसे में दो options हैं, ले लो आपको समझ में आ जाएंगे जो phone है, वो काफी बढ़िया होगा, आपको जाना है इसके ऊपर, तो भया, यहाँ पे 6,999 रुपर के आपको मिलता है Xiaomi का Redmi 4, fingerprint scanner भी है, metal design भी है, snapdragon का processor भी है, लंबी battery भी है, सारे इसमें कमाल का options मिल जाते हैं 7,000 रुपर की price range में, तो आप इस phone को भी ले लो, इसके लावा, अगर आपको यहाँ पे बढ़िया, dual camera पसंद है, तो यहाँ पे एक और phone निकल के आए है, जो है, in focus का vision 3, आलागि personally, मैं इस phone को इतना recommend नहीं कुरूँ को भी को जो processor है, वो इतना अच्छा नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो screen आपको मिलता है, वो है भया, 5.7 inches का वो पतले लंबा, 18.9 aspect ratio वाला, आपको मिलता है बीचे आपे dual rear camera का support, तो यह phone जो है, वो भी 7,000 रुपे का है, अगर आपको लगता है, भरोसा in focus में, अगर आपको समझ में आता है, कि आपको ऐसा ही phone चाहिए, तो आप इस phone की तरफ भी देख सकते हो, इसके लागा भया, इसके उपर अगर आप निकल के आते हो, अगर आपको पसंद है selfie, तो Xiaomi का जो Redmi Y1 है, 16 megapixel के front camera के साथ में आपको मिल सकता है, 8 triple line rupees का, हालांकि यह जो phone है, यह mainly selfie center के है, जो बाकी कुछ options है, वो यहाँ पर Xiaomi ने cut की है, जो इतना powerful हो गरे नहीं है, लेकिन फिर भी, selfie के लिए budget range में यह जो phone है, इसके उपर जाओगे तो Xiaomi का Redmi Note 4 आजाएगा, जो आपको अलगे-लग विरिंट से मिलता है, तो यह बढ़ता है करीब 10,000 रुपे का, और इसके बाद में आपको 10,000 रुपे इंदर मिलता है, यहाँ पर Honor का 6X, यह जो phone है थोड़ा सा पुराना है, लेकिन जो camera इस phone का बड़ा ही कमाल है, camera अगर आपको चाहिए, अच्छा कुछ जो Xiaomi के phone से उसमें दिक्कत क्या थी है, निकल गए कि जो camera है वो इतना अच्छा नहीं होता है, चाहिए मैं आपसे बात करता हूँ, Redmi 4 की, या फिर Redmi Note 4 हो गएरे की, तो यहां पर आपको बहतर camera experience मिल जाएगा, Honor के 6X में, और इसके अलावा यहां पर आपको चाहिए थोड़ा सा और अच्छा camera तो यहां पर जो Moto का G5 Plus है, उसका camera इससे भी अच्छा है, तो वो आप ले सकते हो, यहां पर आपको मिल जाए अगरी 12,000 रुप आप में, तो जो phone है, वो काफी compact बन जाता है, screen काफी बड़ा होने के बावजूत भी, हाला कि यहां पर जो camera में artificial सा bokeh लगता है, मैं उससे इतना satisfied नहीं हूं, मैंने इतना use किया इस phone को, लेकिन mainly एक balanced phone है, camera जो है वो काफी अच्छा है, screen काफी अच्छा है, तो यह आप 13,000 रुपे में, अब यहां पर इसके अलावा, अगर आपको चाहिए भया कोई popular सा brand, तो आपके पास में है LG का Q6, जो कि आपको मिलता है करीब 14,000 रुपे में, यहां पर भी आपको मिलता है नए style का display, दिक्कत क्या है, इस phone के इंदर के आपको fingerprint scanner नहीं मिलेगा, तो ऐसे म मतलब LG का खाली नाम है, जो बाकी phone के features हैं, वो उस price के अब से इतने ठीक नहीं है, लेकिन यह phone आपको मिल जाता है 14,000 में, और ऐसे में 14,000 में आपको जो और कमाल का एक phone मिलता है, वो है Xiaomi की तरफ से आने वाला Mi A1, यहां पर आपको मिलता है भया latest Android का आगे तक का भरोसा, क्योंकि जो phone है वो आता है Google के साथ partnership में, और ऐसे में यह जो phone है, इसमें dual rear cameras है, phone overall एक काफी balanced phone है, जो price है 14,000 रुपे की फिलाल, वो मतलब इस phone के लिए एक दम justified है, तो यह भी आप ले सकते हो, इसकी अलावा आपको भया, यहां पर मिल जाता है Xiaomi का Mi Max 2, अगर आपको बड जाता है Moto के G5S Plus का dual rear cameras है, phone की जो price है, वो भी जास रिसेंटी डिद्यूस हुई है, जो होगी है अभी 15,000 रुपे, आप इस phone को ले लो, यहां पर जो यह phone है, यह फिर आपसे बात करता हूँ, और 7X की, यह फिर आपसे बात करता हूँ, शामी के Mi A1 की, तो तीनों ही जो है इसकी उपर निकल के आता है Honor का 9i, यह है 4 camera वाला phone जो price है, वो है 17,99 रुपे, तो यह जो phone है, यह भी camera centric phone है, hardware भी ऐसा है, कि आपको कुछ कमी नहीं पड़ेगी, screen जो है बड़ा है, पतला लंबा screen है वगर है वगर है तो आप यह भी purchase कर सकते हैं, और अगर आप भक्त ब परना मैं इतना दिल से recommend करता नहीं हूँ, और अगर आपको पसंद है Samsung का कोई phone, तो Samsung के जो इसके नीचे वाले phones है उन सब को भूल जाओ, वो अगर आप लोगे तो आप मतलब परिशानी रहोगे, लेकिन यहां पर Samsung का J7 Pro है, वो आपको मिल जाएगा 20,000 रुपे में, तो तो आपको 20,000 रुपे के अंदर काफी अची value प्रवाइड कर देगा, इसके अलावा यहां पर अगर आपको आपको अपके phone में चाहिए कि आपको भाईया जो चीजे हैं मिल जाएं ऐसी की, सर्दी गर्मी बारिश परसाद जापको phone है, वो ठीक तरीके से काम करें, तो यह यहां पर जो Motorola X4 निकल के आता है, वो भी आप purchase कर सकते हो, इसमें भी हैं आपको मिलने वाले dual rear cameras, जहां पर जो एक camera infect वो तो है wide angle वाला, तो यहां पर जो phone की price से फिलाल है 20,999 रुपे, यह आप purchase कर लो, काफी अच्छा phone है, Snapdragon 630 मिलता है, इन जर्नल जो इस range के phone से, जो और इसे कम price वाले भी है, समय आपको मिलता है Snapdragon 625, बहुत ही common तरीके से, लेकिन यह आता है Snapdragon 630 के साथ में, और SM 21,000 रुपे के प्रेस के साब से काफी अच्छा phone है, Motorola का Moto X4, और इसके बाद भी अगर उपर जाते है, तो Samsung का A9 Pro मिल रहा है, आपको कुछ 22,000 रुपे के अंदर तो वो भी आप ले सकते हो, स्क्रीन AMOLED होगे आपको मिलता है Samsung का, और SM एक balanced phone है Snapdragon 652 के साथ में, अलांकि थोड़ा पुराना सा हो गया है, लेकिन अगर आपको Samsung ही लेना है, तो आप SM A9 Pro भी ले सकते हो, लेकिन जो अभी deal निकल के आ रही है, कमाल deal है, LG का V20, ऐसा मतलब कम 2000 में एकदम killer deal है, अगर आपको लेना है, तो आप ले सकते हो, phone ना लगी last year का है, लेकिन price के साब से बहुत ही complete package मिलता है LG के V30 में, और इसके बाद में आता है Honor का 8 Pro, यहाँ पर यह जो phone इसके price अभी कम होगी है, जो आपको मिलता है करीब 26,000 रुपे का, ऐसे में जो screen है बहुत सही है, 6GB की RAM है, 128GB की storage रो की camera है, वो भी बहुत ही कमाल है, तो यह जो Honor का 8 Pro है, यह भी आप ले सकते हो, जो price हो गई है, 26,000 रुपे, इसके बाद में यहाँ बहुत ही बहुत ही कम हो जाती है, मतलब LG के तो यह पर प्राइस के साब से बहुत ही कम हो जाती है, मतलब बुरा नहीं लगेगा, phone आपको definitely आएगा पसंद, इसके लावा यहाँ पर Samsung का S7 है, वो भी मिलता है, भी 30,000 रुपे के असपास, phone हलाकि वो एक साल पुराना हो गया है, तो यहाँ पर आगया है, तो यहाँ पर आगया है, आपके लिए OnePlus का 5T, जो price शुरू होती है, वो हो 33,000 रुपीज से, और ऐसे में यह जो phone है, यह मतलब एकदम latest phone है, complete package है, चैम से बात करता हूँ, camera के मामले में, चैम से बात करता हूँ, speed के मामले में, design के मामले में वगर है, यह जो phone है, यह आपको मिल जाए एकदम बढ़िया तरीकी से 33,000 रुपे का, और इसके साथ में अगर आपको चाहिए, latest phone, camera आपका इतना important focus नहीं, because यहाँ पर जो me mix 2 आता है, उसका जो camera है, वो इतना अच्छा नहीं है, लेकिन design के मामले में, बहिया, मतलब जो phone है, वो एकदम कमाल है, जो price निकल के आती है, वो है 36,000 रुपीज, लेकिन यह जो phone design के मामले में, बहिया एकदम टकर देता है, सबी बाकी phones को, bezel आपको मिलता है, complete यहाँ पे display, जो camera है, वो इतना strong नहीं कहूंगा, लेकिन यह भी एक option है, आपके लिए अगर आपको करना है, चूज, इसके बाद में, बहिया, यहाँ पे आपको मिलता है, उपर अगर आप बढ़ोगे न, तो बरस 7 है, आइफोन 8 है, 8 Plus है, आइफोन 10 है, वगार है, वगार है, ऊपर के जितने भी phones से भईया, आपने budget के साब से जो मर्जी phone चूज कर लो, सभी के सभी के अंदर आपको मिलती है, कुछ अच्छी बात है, कुछ कमिया है, perfect तो कोई भी नहीं है, लेकिन अगर एक phone जिसको मै रेक्मेंट करता हूँ दिल से, तो वो है Pixel 2 XL, कैमरा के मामले में, स्पीड के मामले में, सभी चितन के मामले में, overall एक बहुत ही कमाल का balanced phone है, अगर आपको चाहिए बहुत ही high level की productivity तो यहाँ पे आप note 8 भी purchase कर सकते हो, अगर आपको phone ऐसा चाहिए कि भईया, मतलब इस से उ पूच रहे हो कि यहाँ पर भाईया, बहुत सारे phones तो मैं include नहीं के, Nokia का यहाँ पर एक भी phone नहीं है, क्योंकि Nokia जो phones है वो इतने अच्छे नहीं है, इस बार value नहीं मिलती है, आपको लेने के लिए तो आप क्यों लोगे, जहां तक बात है भाईया, selfie वाले phones की, तो अगर प्राइम में मकसद है, लाइफ का वो selfie है, तो आप बहुत सारे phones आते हैं, V7, F5, F5+, वगरे वगरे, यह आप कोई चूज कर लो, आपके बजट के साब से आपको जो fit बैठता है, selfie तो अच्छी मिल जाएगे, लेकिन phone जो है, वो इतना मज़दार नहीं मिलेगा, इसके अल इतने एची value प्रोवाइड नहीं करते हैं, मैंने इसलिए उनको भी include नहीं किया, बाकी जो list आपको दे रहा हूँ, यहाँ पे कुछ-कुछ killer deals भी है, बीच-बीच में जो कि आपको phones बहुत ही कमाल मिल रहे हैं, for example, चैया Honor का 8 Pro है, चैया LG का V20 वगरे है, G6 वगरे है, तो अगर आप वेट करते हो, और चारपास दिन का, तो शायद आपको कुछ और भैतर जो एक value है, वो मिल जाएगी अपने पैसे के, आपको शायद phones कुछ सस्ते मिल जाएगे, तो बस दोस्तों जाओ, खरीदो phones कर लो, enjoy, Gio phone से लेके iPhone 10 तक, तो फिलाल वीडियो में इतना ही, जय हिंद, बंदे मातरम